नमस्कार में मांसी राठोर दीजना हल्चन में आप सभी का सुआगा थे आगे बढ़े से पहले देखते हैं नगर की प्रम हल्चने भाच्पा कारेले पर भाच्पा वरिष नेता हिमत को धारी के नेतरोत में मनाये गया भाच्पा इस्थापना दीवस महीं शेयर में विविन जगेवे स्थापने दीवस पर कारेक्रों मायू जीत श्यामा प्रशाद मुकर्जी की प्रतिमा पर भाजबाने ताउनी क्याम मालियारपन वाड क्रमांग बारा में आदा दरजन के करीब अन्य दलों से आए लोगों नीदी भाजबा की सदस्यता वार्चस की लड़ाई को लेकर एक सप्ता पूर्व नामली थाना अंतरगों दुए दूरे हत्या कांड के 10,000 रुपे के इनामी आरूपी सोरब मराठा चड़ा पूलिस के हत्ते सोरब मराठा के साधी अन्य तीन हत्या के आरूपियों को भी पूलिस ने पकड़ा बाकी अन्य की तलास जारी कॉंग्रेस कारिकरता सम्मेलन में प्रदेश्यवा कॉंग्रेस अध्यक्ष डॉक्टर विक्रान बुर्या ने भाजवा प्रत्याक्षी पर लगाया एक गंबिर आरूप वहीं कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष जीतु पटवारी ने कांधिलाल भुरिया को एक लाग पचास अदार से अधिक मतों से जिताने का दियावचन भारती जन्ता पार्टी का स्थापना दिवस पार्टी कारेले के साथी प्रतेक्ट बूत इस्थर परमन आये गया भाचपा की इस्थापना दिवस वा शेहर में विबिन जगह कारेक्रम आये जित हुए पहले स्रोड स्थित भाचपा कारेले पर भाचपा वरिष्ट नेता हिम्मत को ठारी एवं भाचपा जिला अध्यक्ष प्रदिप उपाध्याई के नेतरत में पार्टी का स्थापना वही अन्य दल छोड़कर भाच्पा की सदस्तिता लेने वाले लोगों का केसर या दुपटा पहना कर स्वागत किया गया कारेक्रम के अंत में भाच्पा कारेले पर भाच्पा जिला अध्यक्ष प्रदिप उपाद्याय महामंत्री निर्मल कडार्या भार्जीयो मजिला अध्यक्ष विपलव जेर आधी भाच्पा नेताओं द्वारा पार्टी कारेले पर ध्वच पराकर एक दूसरे को भाच्पा क की स्थापनाग पर बदाई प्रेशित की भारती जन्ता पार्टी जिन्दावाद जिन्दावाद भारती जन्ता पार्टी के स्थापनाद दीवस पर शहर में विबिन जगाय कारेकरम आयजीत किये गए जिसके अंतरगत 80 फीट रोड इस्थीद भाच्पा के प्रित पुरुष श्यामा प्रशाद मुखर जी की प्रतीमा पर भाच्पा नेताओं ने माले अरपन किया भारती जन्ता पार्टी के स्थापनाद दीवस के अवसर पर 80 फीट रोड इस्थीद भाच्पा के पित्र पुरुष श्यामा प्रशाद मुखर जी की प्रतीमा पर भाच्पा जिला अध्यक्ष प्रदीप उपाध्याई महापोर निगम अध्यक्ष श्रीमती मनीशा पुरोहित एवं पुर्व एमाईसी सदे से पवन सोमानी आधी भाच्पा नेताओं द्वारा भारती जन्ता पार्टी के पित्र पुरुष श्यामा प्रशाद मुखर जी की प्रतीमा पर मालियारपन करते वे भारती जन्ता पार्डी जिंदाबाद के जय घोश्ट लगाए इस अफसर्व पर कायरेक्रम को संबद्धित करते वे भाच्पा जिला अध्यक्ष प्रदीव उपाध्याएं ने कहा का 20 वर्स लगातार भृति जन्तापार को हो गए और लगातार जो हमारे प्रुषों से भारति जन ने जो इस पार्डी को यह सोचा भी नी था हमाड़े पुर्वक्षों के बहात जन्तापारी की प्रदेश की यह देश के अंधर सर्कार बनेगी लेकिन लगातार augenह तस इस अध्य टुश्ट बहारति यहन अच्ड के और उनाना यहां अजस्तापंद इए इस अऊसर पर टॉश्ट लेस्ट प्रफट धी पहरति इंता कण पता को जन्ती नीदियों को भाष Cler duplicate की अच्डवpy शुक्राम ना बदा वही वाड क्रमांग 12 बूत क्रमांग 17 पर भारती जन्ता पार्टी के स्थापना दीवस के आउसर पर कारेक्रम आयुजित किया गया कारेक्रम में मुख्य अतिती के रूप में निगम अध्यक श्रीमती मनीशा मनुश्यर्मा मोजूद रही कारेक्रम में भाच्पा के ध्वच को फेराने के साथ ही भारती जनता पाड़ी जिन्दाबाद नरेंद्र मोधी जिन्दाबाद के नारे लगाए गए वही वाड क्रमा 12 में आदा धर्जन के करीब अन्य दलों से आये लोगों को भाच्पा नेदा मनुश्वर्मा ने दूपट्टा पहना कर स्वागत किया इस अवसर पर भाच्पा नेता मनुश्वर्मा ने कहा कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के कारेकाल में देश का गरोब बढ़ा है वहीं भारत आज वीश्व गुरूप बनने की और अग्रसर है भारत का मान दुनिया में बढ़ा है और हम सभी को मिलकर देश के यशश्वी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी को भारी मतों से एक बार फिर विजय बनाना है और अपने वाड में शत्पतिशत मद्दान करवा हरा कर भाजपा को विजय बनाना है इस अफसर पर शेत्र के घारेश्व नेता कारेकرف दौक्त प्रचंड बहुमत से विजय बनाना है बूथ नंबर 70 पर आज इन सभी कारिकरताओं का भारती जन्ता पार्टी में स्वागत है अभिनंदन है कि वे राष्ट निर्मान के इस काम में हम सब के साथ अपना सहयोग प्रदान करेंगे आज भारती जन्ता पार्टी का इस्थापन हमारे प्रदान मंतरी जी ने अपने कारियों से अपनी लोग कल्यानकारी योजिनांसे अपनी दूर द्रस्ते विष्व में भारत को एक प्रथम इस्थान पर पहुंचाने का पुरा प्रयास किया है और वहां हम पहुंच भी गये भारत जैसी योजना जंधन खाते खुलवाने जैसी योजना राशन प्रदान करने जैसी योजना जो आज करोड़ों लोगों को लाब प्रदान कर रही है आवास योजना के मद्यम से करोड़ों लोग इसका लाब ले करके जिनका सपना था कि हमारा घर हो तो यह केसा प्रदा आने का काम किया है उसका हल किया है तो आज भारतियंता पार्टी के स्थापना दिवस पर हम सब संकल्प लेते हैं कि भारतियंता पार्टी को हमेशा की तरह अपना अशिरवात देंगे और हम सब कारिकरता इस बूत पर प्रचंड भहुमत और सो प्रतिशत मद्दान कराकर भा गिरफतार आर्योपियों में सेच 10,000 रुपये का इनामी सोराब मराठा भी शामिल है एसपी राहुल कुमार लोडा की निर्देश पर बांगरोद नेगरदा मारबर वर्चस की लड़ाई में हुए दोरे हत्यकान के फरार आरुपयों की गिरफतारी के लिए पुलिस दराप प्रयास किये जा रहे थे इसी क्रम में पुलिस ने आरोपी सोरप पिता बसंतिलाल निवासी सेलाना रोड नामली विजय पिता बसंतिलाल निवासी खेड़ापती हनुमान मंदिर रोड नामली एवं दीपक पिता मानक लाल निवासी कुमावत मोला नामली को गिरफतार किया है इसी तरह फरार इनामी आरोपी सोरप पिता सुरेश मराठा निवासी रतलाम को गिरफतार करने में भी पुलीस को सफलता मिल गई आरोपी सोरप मराठा की गिरफतारी पर एसपी द्वारा 10,000 रुपे का इनाम भी घोशीत किया गया था कॉंग्रेस के कार्यकरता सम्मेलन आयोजित हुआ जिसके अंतरगत रतलाम शहर रतलाम ग्रामीन और सैलाना विधान सभा के कार्यकरता सम्मेलन में कॉंग्रेस उमीद्वार कांतिलाल भूरिया के बेटे जाबुआ विधायक और प्रदेश यूंका अध्यक्ष विक्रांद भूरिया अपने बयान से चर्चा में आ गए उन्होंने जहां कॉंग्रेस छोड़कर जाने वाले नेताओं पर तल्ख टिपणी की, वहीं भाजपा उम्मीद्वार के परिवार पर भी गंभीर आरोप लग मन्च से विक्रांद ने कहा कि भाजपा प्रत्याशी के परिवार पर हत्या के दस प्रकरण दर्ज हैं, शराब और रेत माफिया हैं और वन मंत्री होकर उनके क्षेतर के वन को तेजी से कटवा रही हैं, विक्रांद भूरिया ने कॉंग्रेस छोड़कर जाने वाले के नहीं एक बाड़ को हैं? परिवार पर जब से जारा मड़के आरोप हैं? एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, सा, ताट, नो, तत, यहां तो एक अगर कोई मड़क कर देता है, तो उसको जे जाना पड़ जाता है. आरोप है उनके परिवार पर और अगर पूछना उन्हों में क्या करा आँ आपर तु का सम्मेलन आयोजित हुआ, कार्यकरता सम्मेलन को संबोधित करते हुए प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी ने कहा कि अब की बार 400 पर का नारा इसलिए दिया गया है, क्योंकि सम्विधान बदलने के लिए 400 जरूरी है, एक बार सम्मिधान बदल गया तो अगली बार चुनाव ही नहीं होंगे। कार्यकरता सम्मेलन में प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी ने प्रत्याशी कांतिलाल भूरिया की मौझूदगी में उनके लिए वोट मांगने को लेकर रणनीती बनाई। हम सम्मिलकर आपको एक लाग पचात अजाशे उपर ये चुनाव जिता करेंगे। भारत माता की। प्रदेश के कार्यकरताओं का सम्मेलन आयोजित हो रहा था वहीं, दूसरी और नहरू स्टेडियम के खुले पड़े मैदान में उगी सुखी घास के अंदर आग लग गई। आग से निकला धुमा इतना विक्राल था की दूर से दिखने पर ऐसा लग रहा था की क्षेतर में कोई भयावा आग लगी हो। नहरू स्टेडियम में आग लगने की सूचना पर शहर स्टीम संजीव पांडे भी मौके पर पहुंचे वहीं क्षेतर के व्यसाईयों ने ततकाल दमकल विभाग को फोन किया एवं दमकल की गाडियां मौके पर पहुंची और आग पर काबू पाया। अज़ के लिए बस नहीं तब फिर मुलापात होगी नई सुर्ख्यों के साथ तब तब के लिए नमस्कार वर्चस की लड़ाई को लेकर एक सब्ता पूर्व नामली थाना अंतरग द्वे दूरे हत्या कांड के 10,000 रुपे के इनामी आरोपी सोरब मराठा चला पुलिस के हत्ते सोरब मराठा के साधी अन्नी तिन हत्या गया आरोफियों को भी पूलिस ने पकड़ा बाकी अन्नी की तलास जारी कॉंग्रेस कारकरता सम्मेलन में प्रदेशीवा कॉंग्रेस अध्यक्ष डॉक्टर विक्रान भुर्या ने भाजबा प्रत्याक्षी पर लगाया एक अंबीर आरोफिफ नहीं कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष जीतु पटवारी ने कांधिलाल भुरिया को एक लाग पचास अदार से अधिक मतों से जिताने का दियावचन